सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल youtube channel और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
सत्संग का मतलब है सत्य का संग, और संतों की जो आध्यात्मिक चेतना है, उस उनकी जो तपस्या का तेज है और बल है, उसके साथ कुछ क्षण यदि आप व्यतीत कर सकते हैं और वो आपके साथ कुछ समय अपना व्यतीत कर सकते हैं, तो वो आध्यात्मिक चेतना आपके अंतःकरण को, आपकी चेतना को इतना बल प्रदान करेगी जिससे आपको आत्मशक्ति मिलेगी। ये सत्संग का प्रभाव है। तो हमको जिन संतों से सत्संग मिला, जिन संतों का साथ मिला, जिन संतों का आशीर्वाद मिला, उससे जो व्यक्तित्व हमारा निखर के आएगा और हमारी चेतना जो जागृत होगी, जो आध्यात्मिक दिशा में हमको लेके जाएगी और सनातन धर्म के संस्कारों से हमको जोड़ेगी, ये सत्संग का प्रभाव हमारे जीवन में आएगा। इसी से हम नई जनरेशन को भी दिशा दे सकते हैं। जैसे चार वेद, छह शास्त्र, अठारह पुराण, चौरासी ग्रंथ, इनमें हमने ईश्वर की व्याख्या की है, भगवान की व्याख्या की है, देवताओं की व्याख्या की है, अपने इष्टों की व्याख्या की है, पितरों की व्याख्या की है। समस्त सनातन धर्म के जितने भी सिस्टम हैं उन सब की व्याख्या इन पुराणों में, ग्रंथों में, शास्त्रों में, वेदों में हुई है। अब इन व्याख्या के अनुसार हमने कभी ईश्वर को तो देखा नहीं, अनुभव किया है, ऐसे थे। भगवान राम को देखा नहीं, अनुभव किया है, ऐसे थे। किसी भगवान को हमने देखा नहीं है, अनुभव किया है हमारी चेतना ने, हमारी आत्मा ने कि ये स्वरूप है भगवान का। तो हमारा मन और बुद्धि वो विवेकशील हो जाता है कि प्रभु ऐसे थे। ठीक है। अब हमने जब उनको देखा नहीं है तो हम कैसे एक्सप्लेन करें कि कैसे थे। तो अब सबसे पहले हमारे जीवन में परमपिता परमात्मा का कोई स्वरूप नजर आता है तो वो माँ के रूप में आता है। इसलिए सभी ने लिखा है कि तमेव माता च पिता तमेव। ईश्वर के लिए लिखा है कि आप मेरी माँ हैं। माँ का मतलब कि वो व्यक्तित्व जो मुझे संस्कार देगा, वो व्यक्तित्व जो मुझे एक सही दिशा देगा, वो व्यक्तित्व जो मेरे अंतःकरण को सुधारेगा, वो व्यक्तित्व जो मुझे योग्य बनाएगा। ठीक है, वो व्यक्तित्व कौन है? माँ। तो माँ भी एक पहले नंबर की गुरु है जिससे हमको सत्संग मिलता है। फर्स्ट सत्संग का चरण जो है वो माँ है। यदि माँ से हमको अच्छा सत्संग मिल गया, जैसे उदाहरण के लिए अभिमन्यु, अभिमन्यु की माँ थी कि गर्भ धारण करते ही उसने सत्संग सीखा, सत्संग की बात सुनी, सत्संग किया, तो उससे अभिमन्यु को गर्भ में ही ज्ञान हो गया।
गर्भ से पर जब बाहर जीव आ जाता है, यदि माता उस समय जिस समय गर्भवती होती है उस समय शास्त्रों का अध्ययन करे, पुराणों का अध्ययन करे, ग्रंथों का अध्ययन करे, सात्विक जीवन का अनुसरण करे, तो उसकी जो संतान है उसके अंतःकरण में ये अंदर से ही भाव पैदा होगा और वो गर्भ से ही उसके साथ संस्कार आएंगे। तो वो संस्कार विहीन नहीं हो सकता कभी, संस्कार विहीन नहीं हो सकता। संस्कार विहीन इसलिए है क्योंकि गर्भ से संस्कार आ नहीं रहे, क्योंकि अभी टीवी ने कुछ बिगाड़ दिया है। तो अभी माताओं को ये समझ लेना चाहिए, तो क्योंकि वो पहले नंबर की गुरु हैं। सत्संग संतों के पास जाके तो मिलता ही है, मगर संतों से अलग भी मिलता है। संतों के पास जाएंगे तो उनके पास तो सत्संग ही है, सत्य का संग, वो तो सत्यता से जोड़ेंगे। परंतु जब आप परिवार में रहते हैं तो परिवार में भी सत्संग मिलता है। पत्नी के साथ रहने से भी सत्संग मिलता है, माँ के साथ रहने से भी सत्संग मिलता है। माँ तो ऐसी सत्संग की मूल जड़ है कि यदि एक माँ बहुत योग्य है, एक माँ बहुत एजुकेटेड है, एक बेटी बहुत ही आध्यात्मिक शक्तियों से जुड़ी हुई है, तो वो माँ अपने पुत्र को, अपनी पुत्री को आध्यात्मिक बना सकती है, अच्छे संस्कार दे सकती है। और एक माँ जब संस्कार देती है बचपन में, बाल अवस्था में, तो वो संस्कार आगे तक कार्य करते हैं और वो स्मरण शक्ति में फिट बैठ जाते हैं। फिर जो नई जनरेशन आती है उसको संस्कार मिलते हैं। तो ये चैन का सर्किल सिस्टम है। यदि आप सत्संग की बात करें तो सत्संग इन सब का मूल है, जड़ है, क्योंकि ये सब सत्संग के पार्ट हैं। आपको इतिहास के विषय में कौन बताएगा, आपको वेद के विषय में कौन बताएगा, आपको पुराणों के विषय में कौन बताएगा, आपको ऋचाओं के विषय में कौन बताएगा, आपको ब्रह्मसूत्र के विषय में कौन बताएगा। ब्रह्मसूत्र और ऋचाओं के विषय में बताने के लिए आपको समय निकालना पड़ेगा सत्संग में आने का। वही आपको सत्संग जो है वेदों से जोड़ देगा, ऋचाओं से जोड़ देगा। उन ऋचाओं से, वेदों से जो आपके अंतःकरण में ज्ञान की उपलब्धियां आपको मिलेंगी, चेतना आपकी जागृत होगी। और आध्यात्मिक ज्ञान, आध्यात्मिक ज्ञान पढ़ा नहीं जाता, आध्यात्मिक ज्ञान चिंतन करके, मंथन करके अंतःकरण से निकाला जाता है। वेदांत का मतलब ये है जो अपनी पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, मन बुद्धि को पूरी तरीके से कंट्रोल में करके अंदर मंथन करके जो ज्ञान विवेक निकलता है वही वेदांत है। वो वेदों की जो ऋचाएं हैं उनसे भी अपर क्लास का ज्ञान है वेदांत, जो स्वयं के व्यक्ति के मंथन से निकलता है। क्योंकि जितनी भी पुराण लिखी गई वो स्वयं का मंथन था, स्वयं का मंथन था। तो नई दिशा के लिए अभी सत्संग बहुत अति आवश्यक है, युवाओं के लिए सत्संग अति आवश्यक है। मैं बोलता हूं कि जब व्यक्ति या जब कोई बच्चा होश संभाले, जब उसको ये विवेक होने लगे कि मैं हूं, कुछ चीज़ को समझने लगे, उस समय से ही उसको संस्कार की कुछ बातें बतानी अगर हम लोग शुरू करें तो वो जो उसकी विवेक की बुद्धि है, प्रज्ञा है, उसकी जो ऋतंभरा मतलब वो ऐसी है कि उसके अंदर एक बिल्कुल सब कुछ उतरता चला जाता है। जैसे आपने बचपन की बहुत सारी बातें आपको अभी भी याद होंगी, इतनी उम्र में भी आपको अभी भी बचपन की बातें याद हैं, क्योंकि वो बचपन का महत्वपूर्ण सत्संग आपके ब्रेन के अंदर, आपके दिमाग के अंदर, आपके हृदय के अंदर, आपकी आत्मा ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। ये बात बिल्कुल सत्य है, क्योंकि ये बचपन में माँ के द्वारा सुनी थी, नानी के द्वारा सुनी थी, नाना जी के द्वारा सुनी थी, पिताजी के द्वारा देखा था, चरण स्पर्श करते हुए, सम्मान करते हुए, अनुष्ठान में जाते हुए, पूजा करते हुए, यज्ञ करते हुए, तो वो परंपरा आपके अंतःकरण में उतर गई। जब वो अंतःकरण में परंपरा उतर गई तो उसने उस, आप, आपने उस परंपरा का निर्वाह करना शुरू किया, उस परंपरा को अपने परिवार के साथ जोड़ना शुरू किया, अपनी नई जनरेशन को बताना शुरू किया कि हम इस परंपरा के हैं। तो उस, उस जनरेशन को भी उस परंपरा का ज्ञान मिला, तो वो संस्कार डेवलप होते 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 हमारे सनातन धर्म को मजबूती मिली। ठीक है, यदि हम संस्कार विहीन हो जाएंगे तो धर्म का पालन नहीं कर सकते। धर्म तो कभी ख़त्म होता नहीं है, परंतु लुप्त होता चला जाएगा आपके पास से, आपकी विवेक से लुप्त हो जाएगा। तो आपको अपने विवेक में, अपनी बुद्धि में हमारे सनातन धर्म के संस्कारों को केंद्रित करना है। वो तभी केंद्रित कर सकते हैं तब आप किसी सत्संग से जुड़ेंगे, किसी महापुरुष का संग करेंगे, किसी व्यक्ति अच्छे का संग करेंगे। क्योंकि इसमें मैं ये बात कहूँ, बहुत अच्छी बात कबीरदास जी ने लिखी है। कबीरदास जी ने बहुत साल पहले एक बात कही, वो सत्संग की महत्वता को दर्शाती है। आज यदि आप देखें कि आप परिवार में रहते हैं, कौन ज्ञान देगा आपको परिवार के विषय? क्या आपके बुजुर्ग ज्ञान देंगे, आपके आचार्य ज्ञान देंगे, आपके ब्राह्मण ज्ञान देंगे, आपके जो अनुभवी लोग हैं वो आपको ज्ञान देंगे, परंतु आध्यात्मिक ज्ञान कौन देगा उस परिवार में? तो कबीरदास जी ने लिखा, साईं इतना दीजिए, साईं इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाए, जिसमें कुटुंब, क्या कुटुंब समाए। कुटुंब का मतलब परिवार, इष्ट मित्र, फैमिली के सब रिश्तेदार, पूरा देश हमारा कुटुंब है, पूरा देश हमारा कुटुंब है। इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाए। क्या दीजिए? उन्होंने अर्थ के लिए नहीं कहा, उन्होंने क्या दीजिए? समानता, समदर्शिता, प्रेम, स्नेह, श्रद्धा, भावना, भक्ति, संयम, सेवा, साधना, समर्पण, ज्ञान, वैराग्य, इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाए। आप कुटुंब का निर्वाह जब कर सकते हैं जब आप विनम्र होंगे। विनम्रता एक ऐसा आभूषण है, जो आपको हमेशा ताजगी देता रहेगा, आपके अंतःकरण में एक अपने आनंद की अनुभूति होती रहेगी कि मैं विनम्र हूँ, मैं सरल हूँ। जो व्यक्ति आपके पास आएगा वो विनम्र हो जाएगा, आपके स्वभाव से, आपकी वाणी से, आपके आचरण से, आपकी शिक्षा से, आपके ज्ञान से वो विनम्र हो जाएगा। तो आपके अंदर इतनी विनम्रता आ जानी चाहिए, तब आप कुटुंब का निर्वाह कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा साईं इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाये। यदि ये सब चीज़ भगवान ने आपको दे दी तो आप उच्च श्रेणी के भगवान के भक्त बन गए। फिर मैं भी भूखा ना रहूं और साधु भी भूखा ना जाए। साधु को इसलिए जोड़ा, सैकड़ों वर्ष पहले जोड़ दिया। क्यों जोड़ा? क्योंकि आने वाले समय में जैसे जैसे आपका व्यक्तित्व बढ़ेगा तो आपको आध्यात्मिक ज्ञान की तरफ, धर्म के मार्ग को कौन प्रशस्त करेगा? कोई तो गुरु चाहिए, कोई साधु चाहिए, कोई आचार्य चाहिए, कोई तो चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने पहले लिखा कि परिवार का एक पार्ट है साधु, परिवार का पार्ट है एक गुरु, परिवार का एक हिस्सा है आचार्य। तो ये सब परिवार का, कुटुंब का हिस्सा है। तो इसलिए जब हम इसके हिस्सा हैं, हम आपके जीवन का पार्ट हैं, आप हमारे जीवन का पार्ट हैं, हमारे पास सत्संग है, हमने जो आध्यात्मिक शक्तियों को केंद्रित किया, समस्त साधु समाज की बात करता हूँ, कोई भी साधु आज की तारीख में कुछ ना कुछ उसके अंदर पावर होती है। जब हम उनके पास जाते हैं अपने कुटुंब के साथ, अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपनी पत्नी के साथ, तो वहाँ जाकर के जो सत्संग की बातें होती हैं, भगवान की बातें होती हैं, वो हमारी आध्यात्मिक शक्ति को, चेतना को बलिष्ठ करती हैं और वो संस्कार हमारे परिवार में उन्नति का मार्ग प्रशस्त करते हैं। यही सत्संग का असर है। एक सेकंड का सत्संग भी व्यक्ति को महान बना देता है, एक पल का सत्संग भी व्यक्ति को व्यक्ति विशेष बना देता है, व्यक्ति विशेष बना देता है। करते भगवान है, परंतु जब भगवान की कृपा होती है तो संतों का सत्संग मिल जाता है, तो संतों की कृपा मिल जाती है और उस कृपा से आपका उद्धार हो जाता है, कल्याण हो जाता है। ये मैंने सत्संग की आध्यात्मिक और भौतिकता को जोड़ करके आपको महत्वता बताई। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की जय।